हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं वोकैब फ्रॉम SP bakshi। और फ्रेंड्स आज के लेक्चर में हम वर्ड्स 101 टू 110 डिस्कस करने जा रहे हैं। फ्रेंड्स वर्ड्स यहाँ सिंपल वे में आपको समझाए जाएंगे और इतना सिंपल वे होगा कि शायद आपको लेक्चर देखते देखते ही सारे वर्ड्स लर्न हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स स्टार्ट। देखिए जो सबसे पहला वर्ड है यहाँ वो है कंसेंसस। कंसेंसस स्पेलिंग पे ध्यान दें friends, C O N con, S E N sen, S U S, consensus. और कंसेंसस क्या होती है फ्रेंड्स? ये होता है जनरल एग्रीमेंट। और जनरल एग्रीमेंट, और आप इसको कह सकते हैं आम सहमति या सर्वसम्मति या आम सहमति। और पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये जो वर्ड है ये क्या है फ्रेंड्स? नाउन। जैसे पार्लियामेंट में कोई बिल पास होना है तो कोई बिल सर्वसम्मति से पास हो जाता है। क्लियर? सभी सांसद में थपथपाई और बिल पास हो गया। तो ये जो टर्म है ये यूज़ होता है ऐसी राय के लिए जिसपे सब सहमत होते हैं। यानी अब एग्जाम्पल के तौर पे कह सकते हैं consensus among all the parties, consensus among all the parties. Clear friends? यानी सभी पार्टियों के मध्य आम सहमति या सर्वसम्मति। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स कोरोबोरेट। इसकी स्पेलिंग पे स्पेशल ध्यान देना, इसमें डबल आर आता है और एग्जाम में भी ये स्पेलिंग पूछी गई है। Corroborate, C O double R O, corro, B O R A T E, corroborate. और कोरोबोरेट क्या होता है फ्रेंड्स? ये होता है कंफर्म। और पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये वर्ड क्या है? वर्ब है। इसका मतलब होता है कोई पुष्टि कर देना, कंफर्म करना। कॉमन वर्ड है कंफर्म, इससे हम बड़े अच्छे से फैमिलियर हैं, हो सकता है इसको ना जानते हो, लेकिन जो कोरोबोरेट होता है वो क्या होता है? कंफर्म करना होता है। तो यू कैन से, uh, सर्व, uh, सॉरी, पुष्टि करना या समर्थन करना, इसको कहते हैं हम समर्थन करना और पुष्टि करना। कोई स्टेटमेंट है उसको कंफर्म कर दिया, कोरोबोरेट कर दिया। You can say corroborate my statement.
Clear friends? Next word है फ्रेंड्स क्रेस्ट फॉलन। क्रेस्ट फॉलन, अब देखिए क्रेस्ट किसको कहते हैं? क्रेस्ट, एपेक्स, पिनेकल, ये क्या होती है? जेनिथ, ये होती है चोटी, यानी क्रेस्ट कहा जाता है चोटी को और फॉलन कहते हैं गिरा हुआ, चोटी से गिरा हुआ, यानी चोटी से गिरा हुआ। आप कह सकते हैं एक ऐसा व्यक्ति जो डिजेक्टेड है, जो उदास है, जो निरुत्साही है, जो हताश है, उसको हम कहते हैं क्रेस्ट फॉलन। क्लियर फ्रेंड्स? और पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो एडजेक्टिव है और मीनिंग क्या हुआ इसका? डिजेक्टेड, यानी हतोत्साह या उदास। Clear friends? I feel crestfallen these days, मैं अपने आप को कैसा फील कर रहा हूं इन दिनों? निरुत्साह फील कर रहा हूं। और you can say he is crestfallen these days, वो इन दिनों हताश है, इन दिनों वो निराश है। क्लियर? और इस वर्ड को जब आप क्रेस्ट से जोड़ देंगे और फॉलन अलग अलग स्पेल कर लेंगे तो फिर आपको इसके मीनिंग समझने में बड़ी आसानी रहेगी। यानी क्रेस्ट फॉलन, चोटी से गिरा हुआ, चोटी से गिरा हुआ क्या है? हताश है, उदास है और निराश है। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स कॉन्क्लेव। कॉन्क्लेव क्या होता है? कॉन्क्लेव होता है फ्रेंड्स, कॉन्क्लेव, और ये क्या है फ्रेंड्स? नाउन है अगर इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें। और conclave, C O N C L A V E, conclave. Conclave क्या होती है? एक प्राइवेट मीटिंग को हम कॉन्क्लेव कहते हैं, प्राइवेट मीटिंग। और you can say BJP called a conclave, BJP ने एक प्राइवेट मीटिंग बुलाई। क्लियर? चलिए फ्रेंड्स यही लिख देता हूं, BJP called a conclave. Clear हुआ फ्रेंड्स? तीनों वर्ड्स क्लियर हुए। तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है कॉन्स्ट्रू। स्पेलिंग देखें, C O N S T R U E, construe. और कॉन्स्ट्रू क्या होता है फ्रेंड्स? ये होता है इंटरप्रेट, किसी चीज की व्याख्या करने को हम कहते हैं कॉन्स्ट्रू।
इंटरप्रेट यानी इंटरप्रिटेशन करने को हम कहते हैं कॉन्स्ट्रू। और कॉन्स्ट्रू क्या है, पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये वर्ड है फ्रेंड्स वर्ब, यानी हिंदी में आप कह सकते हैं इसको व्याख्या करना। व्याख्या करना कॉन्स्ट्रू कहलाता है। अगर आप एग्जाम्पल की बात करें तो आप ये यूज कर सकते हैं, it is difficult to construe the working of laws of nature. Laws of nature. देखिए बड़ा अच्छा सा एग्जाम्पल मिला कि it is difficult to construe, ये व्याख्या करना बड़ा मुश्किल है, the working of laws of nature, की जो प्रकृति के सिद्धांत है, प्रकृति के वो नियम हैं, उनकी वर्किंग वो किस तरह से काम करते हैं, इस बात की व्याख्या करना बड़ा मुश्किल काम है। क्लियर फ्रेंड्स? तो ये क्या वर्ड है, ये है कॉन्स्ट्रू यानी व्याख्या करना, you can say to interpret और टू एक्सप्लेन। बड़ा सिंपल सा वर्ड है, इंटरप्रेट के साथ चलिए एक्सप्लेन भी लिख देते हैं। और फ्रेंड्स एक्सप्लेन से याद आया, एक्सप्लेनेशन स्पेलिंग पूछी गई है, एक टीजीटी के एग्जाम में पूछी गई थी एक्सप्लेनेशन। देखिए जरा इस पे एक्सप्लेनेशन की स्पेलिंग और एक्सप्लेन की spelling, E X P L A I N, explain में आई होता है, एक्सप्लेनेशन में आई नहीं होता। ई एक्स पी एल ए, इसको यहाँ से तोड़ दीजिए, ई एक्स पी एल ए और nation, N A T I O N, nation. Clear? तो स्पेलिंग पे भी साथ साथ ध्यान देते चलिएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है cryptic, C R Y P T I C, cryptic. और क्रिप्टिक क्या होता है फ्रेंड्स? ये होता है मिस्टीरियस, जिसको आप कहते हैं रहस्यमय, हिडन, गूढ़, मिस्टीरियस और हिडन, यानी हिंदी कहें गूढ़ और रहस्यमय, रहस्यमय, गूढ़। और दूसरा एक वर्ड बड़ा कॉमन वर्ड है, वो है गुप्त। जो गुप्त चीजें होती हैं उनको हम कहते हैं क्रिप्टिक। और पार्ट्स ऑफ स्पीच की अगर बात करें तो फ्रेंड्स ये क्या है, ये है एडजेक्टिव। आप कह सकते हैं, देखिए क्रिप्टिक, क्रिप्टिक से एक वर्ड आता है क्रिप्टोग्राफी, ये बना है क्रिप्टो प्लस ग्राफीन, क्रिप्टोग्राफी। और क्रिप्टोग्राफी क्या होती है फ्रेंड्स? क्रिप्टोग्राफी होती है गूढ़ लेखन, और गूढ़ से क्या मतलब है? देखिए गूढ़ से मतलब है जिसको पढ़ना, जिसको समझना क्या है वो डिफिकल्ट होता है, तो ऐसी चीज कहलाती है गूढ़। और क्रिप्टोग्राफी एक्चुअल में क्या है, एक ऐसी जो कोड लैंग्वेज होती है, कोड को सॉल्व करना या कोड को लिखने की जो कला है, जो आर्ट है, वो कहलाती है क्रिप्टोग्राफी। क्लियर फ्रेंड्स? यानी जब कोड को हम लिखते हैं, समझते हैं, तो वो क्रिप्टोग्राफी के अंतर्गत आता है। और इसके सेंटेंस में यूज की बात करें तो he found his words, his found his bosses words, just a minute friends, ये है apostrophe, bosses words cryptic to understand, कि उसको अपने जो बॉस के वर्ड्स मिले वो कैसे मिले, वो क्रिप्टिक मिले समझने के लिए। मीन्स वो अपने वर्ड्स को, अपने बॉस के वर्ड्स को नहीं समझ पाया। और you can say he found his bosses words, क्या, क्या पाया, इन अ क्रिप्टिक राइटिंग। ऐसे भी आप यूज कर सकते हैं, अदरवाइज तो ये सिंपल सा सेंटेंस है, he found his bosses words cryptic to understand. बात क्लियर फ्रेंड्स? नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स कैलामिटी, और कॉमन वर्ड है कैलामिटी। कैलामिटी क्या होती है फ्रेंड्स? कैलामिटी होती है कोई नेचुरल डिजास्टर। और वर्ड की पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये वर्ड है फ्रेंड्स नाउन। तो कैलामिटी क्या है? नेचुरल डिजास्टर। नेचुरल डिजास्टर यानी जिसको आप कहते हैं प्राकृतिक आपदा। प्राकृतिक आपदा को हम कहते हैं कैलामिटी। क्लियर फ्रेंड्स? और सिंपल सा यूज कर सकते हैं इसका, जैसे आप कह लें फ्लड इज अ कैलामिटी और earthquake is a calamity. Clear friends? यानी जो आपदा है, प्राकृतिक आपदा है और नेचुरल डिजास्टर, उसको हम कहते हैं कैलामिटी। बात क्लियर? वर्ड्स क्लियर? तो चलिए फ्रेंड्स नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है कॉमेंसुरेट।
और फ्रेंड्स स्पेलिंग पे ध्यान देना, कॉमनसुरेट, और यहाँ जो कॉमन की स्पेलिंग है C O double M E N, यहाँ ओ नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना, स्पेलिंग में ये वर्ड आ सकता है कॉमनसुरेट। और कॉमनसुरेट क्या होता है फ्रेंड्स, पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये वर्ड है एडजेक्टिव और इसका मतलब होता है आनुपातिक, आनुपातिक, क्लियर, यानी अनुपात में, in proportion you can say, आनुपातिक, इन प्रोपोर्शन। अब आनुपातिक से मतलब क्या होता है, आप कह सकते हैं भाई जो मेरा लेबर है उसके अकॉर्डिंग मेरी सैलरी नहीं मिलती। सिंपल वे में आप इस वर्ड को कहते हैं कि लेबर ज़्यादा करता हूँ सैलरी कम मिलती है। तो ये जो वर्ड है आप कह रहे हैं मेरा लेबर मेरी सैलरी के अकॉर्डिंग नहीं है, इसको आप कह सकते हैं इस वर्ड को यूज़ करके कैसे कह सकते हैं, my labour is not commensurated with my salary. अब देखिए यहाँ दो चीज़ें आपको मिली, एक तो कॉमेंसुरेट का मीनिंग पता लगा और दूसरा एक चीज़ और मिल गई कि इसके बाद जो प्रपोजिशन हम यूज़ करते हैं वो होता है with. Clear friends, my salary is not commensurated with, my labour is not commensurated with my salary. Clear हुआ, यानी मेरा जो लेबर है वो मेरी सैलरी के अनुपातिक नहीं है। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स कोमोडियस। और कोमोडियस क्या होता है, पहले तो इसकी स्पेलिंग भी देख लें। कोमोडियस, इसमें डबल एम आता है, C O double M O D I O U S. Commodious, accommodation, ये वर्ड कई बार एग्जाम में स्पेलिंग में पूछे जाते हैं। और ये क्या है फ्रेंड्स, इसकी बात करें तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच है इसकी एडजेक्टिव कोमोडियस। और कोमोडियस का मतलब होता है फ्रेंड्स स्पेसियस और you can say comfortable. Spacious और कंफर्टेबल को हम कहते हैं कोमोडियस, यानी आप कह सकते हैं लंबा चौड़ा और आरामदायक। अगर हिंदी की बात करें तो आरामदायक और लंबा चौड़ा। क्लियर फ्रेंड्स, आरामदायक और लंबे चौड़े को आप कहते हैं कॉमोडियस। और अगर यूज की बात करें तो आप कह सकते हैं he built a house, he built a common, a commodious house. He, just a minute, he has built a commodious house. देखिए उसने एक कॉमोडियस हाउस बनवाया है। Clear friends, he has built a commodious house. तो सिंपल सी बात है, कॉमोडियस को आप हाउस के साथ यूज कर रहे हैं, आपका हाउस कैसा है? कॉमोडियस है। क्लियर, वर्ड को यूज करना है, आप कहिए क्या मेरा हाउस कॉमोडियस नहीं है या मेरा हाउस कॉमोडियस है, मीन्स लंबा चौड़ा घर है मेरा। क्लियर फ्रेंड्स, बात समझ में आई, वर्ड कैसे है, कैसे यूज करना है इसको। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स कैपिटुलेट। कैपिचुलेट, स्पेलिंग पे ध्यान दें, C A P I T U L A T E, capitulate. और उच्चारण में हम गलती कर देते हैं, कैपिटुलेट, कैपिचुलेट समझ नहीं आता, टै पढ़ें या चे पढ़ें इसको, तो कैपिचुलेट। और कैपिचुलेट क्या होता है फ्रेंड्स, पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो वर्ब है और इसको आप कहते हैं सरेंडर। सरेंडर कॉमन वर्ड है, आपने सुना होगा। और सरेंडर क्या है फ्रेंड्स, सरेंडर होता है आत्मसमर्पण करना। हिंदी कहें आप इसकी, आत्मसमर्पण करना, ये क्या, क्या कहलाता है, ये सरेंडर या कैपिचुलेट कहलाता है। क्लियर फ्रेंड्स, और यूज की बात करें तो कह सकते हैं capitulate to the army enemy forces, capitulate to the enemy forces, कि जो दुश्मन की सेनाएं हैं उनके सामने सरेंडर कर दो। क्लियर फ्रेंड्स, तो वर्ड क्लियर हो गया, कैपिचुलेट सरेंडर करना, capitulate to the army forces. Clear friends, तो टेन वर्ड्स हमने डिस्कस किए, आई होप बढ़िया से समझ आए होंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं फ्रेंड्स, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में आगे के टेन वर्ड्स के साथ। Now thanks for watching this video.